नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा। हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं Vijender Singh आज आपके लिए एक और नया वीडियो, एक और नई कथा लेके आया हूँ। ये कथा मैंने श्री गौरव कृष्ण जी से श्रीमद् भागवत कथा में सुनी है, श्री कबीरदास जी महाराज की। भगवान अपने भक्तों से बहुत प्यार करते हैं। भगवान कहते हैं, जो मुझे याद करता है, मुझ पे विश्वास करता है, मैं भी उसे याद करता हूँ और उसके विश्वास को बनाए रखता हूँ। तो ऐसी ही कथा आज आपके सामने है। एक बार की बात है, कबीरदास जी की कुटिया के पास किसी एक नगरवधु ने, गणिका ने, एक वैश्या ने अपना कोठा बना लिया। अब कबीरदास जी दिन रात भगवान का नाम कीर्तन करते, भजन गाते, दूसरी ओर उस औरत के घर में नाच गाना होता था। एक दिन कबीरदास जी उस वैश्या के घर गए और कहा, देख बहन, तेरे यहाँ बहुत से लोग आते हैं, तो क्या आप और कहीं जाकर रह सकते हो क्या? संत की बात सुनकर वो भड़क गई और कहा, अरे फकीर, तू मुझे यहाँ से भगाना चाहता है? अगर कहीं जाना है तो तू जा, मैं नहीं जाऊंगी, मैं यहीं रहूंगी। कबीरदास जी ने कहा, ठीक है बहन, जैसी तेरी मर्जी। अब कबीरदास जी अपनी कुटिया में वापस आ गए और फिर से भजन कीर्तन में लग गए। जब कबीरदास जी के कानों में उस वैश्या के घुंघरू की झनकार और कोठे पर आए हुए लोगों के गंदे गंदे शब्द सुनाई पड़ते, तो कबीरदास जी ने अपने कीर्तन को, भजन को जोर जोर से गाना शुरू कर दिया। तो ऐसा प्रभाव हुआ बंधुओं, उस भजन से जो लोग उस औरत के कोठे पर जाते थे वो सभी अब कबीरदास जी के पास आने लगे और सत्संग सुनते, कीर्तन करते। उस औरत ने देखा, अरे यह फकीर तो बड़ा जादूगर है, इसने तो मेरा सारा धंधा चौपट कर दिया। सब लोग उस फकीर के साथ भजनों की महफिल जमाए बैठे हैं और मैं यहाँ खाली बैठी हूँ। तो उसने अपने यारों से कहा, तुम एक काम करो। उसके कुछ दोस्त थे, उनसे कहा, तुम एक काम करो, तुम इस कबीरदास की कुटिया को जला दो, इसमें आग लगा दो ताकि ये यहाँ से चला जाए। उस वैश्या के आदेश पर उसके यारों ने संत कबीर की कुटिया में आग लगा दी। जैसे ही वो कुटिया जलने लगी, कबीरदास जी बोले, वाह मेरे मालिक, तू भी यही चाहता है मैं यहाँ से चला जाऊं? अब आपका आदेश है प्रभु, तो जाना ही पड़ेगा, मैं जाऊंगा। संत कबीर जाने के लिए तैयार हो गए, लेकिन भगवान से अपने भक्त का अपमान नहीं देखा गया। उसी समय भगवान ने ऐसी तूफानी हवा चलाई कि कबीरदास जी की कुटिया की आग तो बुझ गई और वो आग उस औरत के कोठे ने पकड़ ली। देखते देखते उसका कोठा जलने लगा। वो चीखती चिल्लाती हुई कबीरदास जी के पास आई और कहने लगी, अरे कबीर, अरे ओ जादूगर, देख मेरा कोठा जल रहा है, मेरे सुंदर पर्दे जल रहे हैं, मेरे झूमर जल रहे हैं और तू कुछ नहीं करता है, क्यों?
कबीरदास जी को अपनी झोपड़ी की फिक्र थी ही नहीं, तो उसे कोठे से क्या लेना देना। कबीरदास जी मुस्कुराए। जैसे ही कबीरदास जी मुस्कुराए, वो क्रोधित होकर बोली, अरे देखो देखो यारो, इस जादूगर ने मेरे कोठे में आग लगवा दी। अरे देख कबीर, जिस कोठे में तूने आग लगवाई है ना, वो मैंने तन मन धन सब कुछ बेचकर बनाया था। मेरे पूरे जीवन भर की कमाई को तूने नष्ट कर दिया है। कबीरदास जी मुस्कुराकर बोले, बहन तू फिर गलती कर रही है। अच्छा मैं गलती कर रही हूँ, कैसे? कबीरदास जी बोले हैं, ना तूने आग लगाई ना मैंने आग लगाई, ना तूने आग लगाई ना मैंने आग लगाई, ये तो यारों ने अपनी यारी निभाई, ये तो यारों ने अपनी यारी निभाई। अरे जब तेरे यार तेरी यारी निभा सकते हैं तो मेरा यार मेरी यारी नहीं निभाएगा? जब तेरे यार वफादार हैं तो मेरा यार क्या वफादार नहीं होगा? मेरा यार तेरे यारों से कमजोर है क्या? कि कुटिल वैश्या की कटुलाई, संत कबीर की कुटिया जलाई, श्याम पिया के मन न भाई, तूफानी गति दे हवा की, वैश्या के घर आग लगाई, श्याम पिया ने प्रीत निभाई। अब वो औरत समझ गई, मेरे यार खाक बराबर, कबीर के यार सिर ताज बराबर। उसको अब बड़ी गलानी हुई कि मैं एक मंद बुद्धि, एक हरि भक्त का आज अपमान कर बैठी, हे भगवान मुझे माफ़ करना। तब से उसने सब गलत काम छोड़ दिए और भगवान के भजन में लग गई। तो भगवान कहते हैं कि मैं अपने भक्त का कभी मान नहीं घटने देता, और जहाँ मेरा भक्त पैर रखता है उसके पहले मैं अपना हाथ रख देता हूँ। तभी तो कहा है कि भक्त हमारे पग धरे ताहा धरूं मैं हाथ, सदा संग फिरू डोलूं और कभी ना छोड़ूं साथ। भगवान कहते हैं मैं अपने भक्त का कभी साथ नहीं छोड़ता। तो ये थी कबीरदास जी की कथा। अगर आपको ये कथा पसंद आई है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। जय श्री कृष्णा।